तो हे कबड़ी दोस्टो स्वागत हमारे कविड़ी ड्री इनफारमेशन चैनल पाया है तो इस वीडियो हम बात करने वाले हैं टॉप मोस्क प्लेयर के बारे में जहां पर 4 प्लेयर हम देखने वाले हैं जो सबसे महेंगा बिकने वाले हैं P.K.L. आक्षन 9 में तो आक्षन 9 म देखने को मिल सकते हैं सबसे ज़्यादा महेंगे चार प्लेयर चार ही प्लेयर को हम लेकर चल ले हैं जो की बहुत अच्छे रेडर और डिफेंडर है तो यहां पर इनका प्राजपुल कितना होने वाला P.K.L. आक्षन में कौन सबसे ज़्यादा महेंगे बिकने वाले हैं तो एक और नए इंट्रेस्टी मीडिय को सुरू करते हैं तो सबसे पहले यहां पर हम पहले प्लेयर पर नज़र डालते हैं तो पहले प्लेयर हम यहां पर रख रहे हैं जो की यूमवा के कप्तान है फजल अचली यह तो पिछले सीजन में बहुत अच्छा पफोंस हमें करक दिखाए तो इस बार रिलीज कर दी है यूमवा की टीम क्योंकि इनका प्राइजपोल ही बहुत अधिक था पिछले सीजन में प्रेय यूमवा की टीम अपने टीम में एक करोड़ 21 लाख देकर सामिल की थी जो की बहुत महगा प्राइजपोल है तो यहां पर इनको रिलीज कर दी है इस बार यूमवा की टीम तो इनका प्राइजपोल लगभग कितना होने वाला है क्योंकि पिछले सीजन का प्राइजपोल एक करोड़ 21 लाख ही था तो यहां पर इनके प्राइजपोल लगभग इसे मतलब सीजन 9 में आक्शन में देखने को मिल सकता है करोड़ 40 ल लिख यूँ दिसाई तो यहां पर इनका प्राइजपोल भी अधिक होने वाला एस बार क्योंकि बहुत अच्छे रेडर है लेकिन पिछला सीजन इनका अच्छा नहीं गया था क्योंकि 11 एंजरी के काल कीलन फाने पहुत अच्छ महेंगर भिगने वाले सर्क रिलीज करने वाला है इनका प्राष कोल तो बहुत महोंगे भीकने वाले हैं यह भी वह ऑगली प्लैयर पर नजेट डालते हैं तो अगले प्लैयर होने वाले हैं जो की पीकलेट के नंबर व्य रेटर है lot भाई बात करने हैं पाउनकुमास सहरावत की बारे में जहां पर इनका भी प्राज़कोल इस बार अधिक होने वाला है क्योंकि वाइब बहुत मोंस्ट रेडर हैं तो इनको भी रिलीज करती है बैंगलूर्बूस की टीम मतलब इह आक्षण में देखनों को मिलने वाले हैं तो इनका प्राज को कितना होने वाला है तो दो करूर के ऊपर ही होने वाला है नीगाएं सीजन 5 से बहुत अच्छा पफोंस हमें करते आ रहे हैं दिखाई देते हैं तो पीकल 8 के नंबर 1 और पीकल 7 की भी नंबर 1 रेडर हैं तो बहुत अच्छे रेडर हैं तो इन पर भी सभी टीमों को इन निगाएं होने वाली हैं तो इनका प्राइच पॉल 2 क्रोर के आसपास हो होने वाला है जो कि मोस्ट्रेडर हैं तो किस टीम में हो सकते हैं बैंगलो बूस के कप्तान थे तो इस पार रिलीज हो गया है तो किस टीम में मतलग कौन सी टीम इनको खरीद सकती है तो यहां पर कमेंट करकर जरूर बताये कौन सी टीम खरीद सकती हैं इनको वहीं अगले प्लेयर के पर नज़े टालते हैं तो लास्ट पलेयर हैं पर दीप नरवाज जो कि भाय मोश्ट। , पलेयर है हम इनको भी रिलीज कर देगी यूपी O गदा की टीम तो अभी तक supports नहीं की है यूपी O अपने टीम में सामिल की थी तो इनका प्राजपल एक करणग पैशाट लाग था पिछले सिजन में तो इस बार भी अधिक ही होने वाला है क्योंकि सबी टीमगों की निघाय होने वाली हैं तो यहां पर इनका प्राजपल दो क्रणग के Gud पास ही होने वाला है जो की बहुत महोंहें एकॉन नाइन के आक्सान. तो यहां पर इनको प्राइचपूल भी 2 करोब के आसपस ही होने वाला है तो 1 करोब 65 लाग था तो यहां पर इनको रिलीज ही कर डिकी क्योंकि इंका फ्रैचपूल भी बहुत अभी हो थी था तो यहां पर आक्चम में देखने को मिल सकते हैं तो हमने आपको चार प्लेयर ऐसे बताएं जो की बहुत अच्छे मतलब रेडर और डिखंडर हैं फजल अत्राचली और सिद्धा देसाई पवन परदीव तो चार ऐसे प्लेयर हम आपको बताया देया हैं तो यह सबसे महंगे बिकने वाले हैं इस सीजन तो ऐसे इंटरेस्ट का सेयर भी कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा